दोस्तों, मैं Saurabh Malik आप सभी का wifistudy चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं railway group D का एक और नया प्रैक्टिस सेट जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, तो प्लीज़ पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करिएगा। टेलीग्राम का नेम है Saurabh Malik ऑफिशियल, इसको ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे आप लोगों को हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाता है। स्पेशल क्लासेस के टाइमिंग है ढाई बजे और रात में ग्यारह बजे। दोनों स्पेशल क्लासेस के लिंक भी आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। अनअकैडमी प्लस के सारे बेनिफिट जैसे कि live classes, structured course, weekly test, unlimited access और भी सारे बेनिफिट आपको दोस्तों तब मिलते हैं जब भी आप किसी भी कैटेगरी में प्लस Subscription ज्वाइन करते हैं और कोड यूज करते हैं STUDY10, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है सभी कैटेगरीज में। तो आप Subscription ज्वाइन करते समय STUDY10 code याद रखेगा। दोस्तों सु-, अ, एसएससी सुपर वीकेंड चलने वाला है अगस्त छः से सात, तो इसको ध्यान रखिएगा। मिशन एसएससी विद अनअकैडमी, आप इसमें एनरोल कर लीजिएगा। एनरोल करते समय कोड STUDY10 ही रहेगा। प्राइस भी हाइक होने वाले हैं, तो आप Subscription ज्वाइन कर सकते हैं। अ, टारगेट दिसंबर बैच दोस्तों जो कि एसएससी सीजीएल के लिए स्टार्ट हो रहा है चार अगस्त से, इसमें आप लोग एनरोल कर सकते हैं। बाकी अंतिम प्रहार बैच जो कि स्टार्ट हो चुका है चार अगस्त से, ठीक है, ये भी स्टार्ट हो चुका है, तो आप लोग इनमें सभी में एनरोल कर सकते हैं। Complete batch on general studies, Shikhar batch और प्लस और आइकॉनिक दोनों के लिए कोड STUDY10 ही रहेगा भाई, ये आपको ध्यान रखना है। बाकी आइकॉनिक के फीचर है priority doubt solving, priority live classes, बाकी आप डिटेल में देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों सारी test series free of cost होती है, उनको लगा सकते हैं। रेजा हैंड करके आप लाइव क्लास के दौरान क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आफ्टर लाइव क्लास भी अपने सारे डाउट पूछ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, हजार झीलों की भूमि के रूप में जाना जाने वाला देश कौन सा है? तो जल्दी से आंसर बताइएगा अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा। तो हजार झीलों की भूमि के रूप में किस देश को जाना जाता है दोस्तों? फिनलैंड इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। काफ़ी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, आगे भी पूछे जाने की संभावना है। दूसरा क्वेश्चन है, एशिया और भारत की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? एशिया और भारत की सबसे बड़े ताजे पानी की झील दोस्तों कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा दोस्तों, बिल्कुल सही उत्तर किया आप लोगों ने, अगर, अ, सी आंसर लगाया वुलर लेक, यानी कि option C is the right answer. तो यह आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, भारत की सबसे बड़ी झील, भारत की सबसे बड़ी झील। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पेरियार झील इज द राइट आंसर. तो भारत की सबसे बड़ी झील दोस्तों पेरियार झील है, यह आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा अरे वाह, बिल्कुल सही आंसर है चिल्का लेक इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, which is the largest salt water lake in India, तो चिल्का लेक राइट आंसर हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन आता है, श्री हरिकोटा द्वीप में स्थित है। तो ये स्थित है दोस्तों श्री हरिकोटा द्वीप इज लोकेटेड, तो ये लोकेटेड है दोस्तों आंध्र प्रदेश में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी झील, which is the largest lake in the world. तो मेरे प्यारे दोस्तों largest lake in the world कौन सी है? बिल्कुल ट्राई करिए, मैं आपको हर क्वेश्चन में तीन से चार सेकंड दे रहा हूँ इसीलिए कि ताकि आप उस क्वेश्चन को ट्राई कर सकें। इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा दोस्तों कैस्पियन सागर, यानी कि उत्तर ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे ऊंची झील कौन सी है? और देखिए दोस्तों अनअकैडमी पर मैं आपको पाँच हज़ार GK gs के क्वेश्चन आंसर कवर करा रहा हूँ एक एक घंटे की क्लास लेके। क्लास का टाइम नोट कर लीजिए। अनअकैडमी पर दोस्तों मेरी क्लास ढाई बजे होती है और एक क्लास रात में ग्यारह बजे। रात के ग्यारह बजे वाली क्लास कोई भी स्टूडेंट मिस मत करिएगा। वैसे मिस आपको ढाई बजे वाली भी नहीं करनी है, बट किसी कारणवश अगर आप ढाई बजे नहीं आते रात के ग्यारह बजे जरूर आइएगा। ठीक है, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? क्वेश्चन था कि भारत की सबसे ऊंची झील कौन सी है, तो राइट आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा चमो सॉरी चोलामू झील, जो कि सिक्किम में है। ठीक है, चोलामू झील सिक्किम में है, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लेक लेक तसोंगमो कहाँ स्थित है? तो लेक तसोंगमो दोस्तों कहाँ पर स्थित है? तो ये भी स्थित कहाँ पर है दोस्तों आपका? सिक्किम में है। बहुत ही बढ़िया, right answer is option A. Question आता है, लोकटक झील कहाँ स्थित है दोस्तों? लोकटक झील कहाँ पर स्थित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही, लोकटक झील स्थित है मणिपुर में, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, यह आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे गहरी झील कौन सी है? Deepest lake in the world, मैं पूरे दुनिया में पूछ रहा हूं, तो दुनिया की सबसे गहरी झील दोस्तों कौन सी है? ये आपकी बेकाल झील है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, मानस वन्यजीव अभ्यारण्य किस स्थान पर है? तो Manas wildlife sanctuary is located at, तो ये दोस्तों लोकेटेड है आपका असम में। ठीक है, तो right answer is option C, ये आप लोगों को याद रखना है।
अगला क्वेश्चन आता है, सुंदरबन नेशनल पार्क स्थित है। तो सुंदरबन नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये सभी स्टूडेंट को पता होगा कि Sundarban national park West Bengal में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो यह भी आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीवन अभ्यारण्य में स्थित है। तो पेरियार राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य दोस्तों कहाँ पर स्थित है? यह स्थित है इडुक्की में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। यह आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य में स्थित है। तो ये कहाँ पर स्थित है ये भी आप लोगों को बताना है। बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान में। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी का मुख्यालय खाली स्थान में स्थित है। तो विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी का मुख्यालय खाली स्थान में स्थित है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही उत्तर करें दोस्तों, विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी का मुख्यालय मॉन्ट्रियल कनाडा में स्थित है दोस्तों, ठीक है। Montreal Canada is the right answer, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय खारे पानी की झील कौन सी है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय खारे पानी की झील कौन सी है? तो ये है सांभर झील। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन आता है, राम, रामनाथ स्वामी मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो रामनाथ स्वामी मंदिर दोस्तों किस राज्य में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं, Ramnath Swami temple is located in which state? तो तमिलनाडु इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। यह आप लोगों को याद रखना है दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, डबोलिम हवाई अड्डा निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो डाबोलिम हवाई अड्डा निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल गोवा में स्थित है, ठीक है। डाबोलिम हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? ये गोवा में स्थित है। और इससे रिलेटेड क्वेश्चन दोस्तों आपका एग्जाम में आया था, अब ये नहीं मेरे को पता, बट ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था, ठीक है। शायद सीजीएल के प्री में आया था या फिर एनटीपीसी सीबीटी वन में आया था। सौरमंडल के सबसे छोटे चंद्रमा का नाम बताइए। तो सौरमंडल के सबसे छोटे चंद्रमा का नाम दोस्तों क्या है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डिमोस। बिल्कुल सही उत्तर किया आप लोगों ने, तो right answer is option D, ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। क्वेश्चन है, शुक्र के वातावरण पर कौन सी गैस प्रचुर मात्रा में है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही बढ़िया। तो दोस्तों यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि C O two is the right answer. तो यह आप लोगों को याद रखना है।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और रात के 11 बजे दोस्तों जो session होगा प्लीज़ उसको ज़रूर ज्वाइन करिएगा अनअकैडमी पर। मेरी प्रोफाइल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। हर एक स्टूडेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है वो सीरीज। रात के 11 बजे दोस्तों GK का नाइट क्विज के नाम से वो होती है, एक भी दिन मिस मत करिए। मेरी प्रोफाइल पे जाके पुरानी वीडियोस को देख लेना, आपको उनमें ही मज़ा आ जाएगा और फिर नई क्लास जो लाइव आएगी वो आप डेफिनेटली पसंद करोगे। बट सबसे पहले आपको एक बार मेरी प्रोफाइल पे विजिट करना पड़ेगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चलिए दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य में सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं? आपके पास हर एक क्वेश्चन में 3 से 4 सेकंड रहेंगे आंसर देने के लिए और नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर बताएगा। मेरे प्यारे दोस्तों अगर इस क्वेश्चन के बारे में बात करूं तो उत्तर प्रदेश इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट यहाँ पे केरल आंसर लगा रहे होंगे, बट केरल में दोस्तों 4 अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं और उत्तर प्रदेश में 5, तो right answer is option D. तो ये आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, भारत में वर्तमान पिन कोड प्रणाली को वर्ष में जारी किया गया था। आप लोगों को पता है कि आपके इलाके का, हर एक इलाके का एक पिन कोड होता है, ठीक है ना, जिसको हम एड्रेस जब भी कहीं पे देते हैं तो अपना पिन कोड बताना होता है और हमारा जो कोरियर होता है वो पहुंच जाता है सही टाइम से और सही लोकेशन पे। तो ये पिन कोड जो प्रणाली है ये कब से शुरू हुई थी, ये क्वेश्चन है। तो मेरे प्यारे दोस्तों पिन कोड जो प्रणाली है ये आपकी शुरू हुई थी 1972 से। तो काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है ये, ठीक है। और मैं देखिए आप लोग को बता दूं कि सारे ही ऐसे क्वेश्चंस मैं आपको कराता हूं। अगर आप रेगुलर क्लास ज्वाइन कर लेना तो मज़ा आ जाएगा। सुबह 6 बजे ये क्लास आपको रेगुलर मिल रही है। आप, आप खुद भी देखिए, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, उनको भी दिखाइए। और अगर आपको 1 घंटे की क्लास ज्वाइन करनी है ना मेरी, तो रात में 11 बजे दोस्तों अनअकैडमी पर मैं एक स्पेशल क्लास लेता हूँ 1 घंटे की, कम से कम उसमें इस प्रकार के 60 से 70 क्वेश्चन कवर कराता हूँ और रेगुलर होती है, एक भी दिन मिस नहीं होती है, तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। लिंक मेरा प्रोफाइल का नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। दोस्तों सह्याद्री रेंज का दूसरा नाम क्या है ये जरा आप मुझे बताइएगा। तो सह्याद्री रेंज का दूसरा नाम है दोस्तों पश्चिम घाट, यानी कि वेस्टर्न घाट इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका आता है, निम्नलिखित में से किस नदी में भारत का सबसे बड़ा नदी बेसिन है? तो निम्नलिखित में से किस नदी में भारत का सबसे बड़ा नदी बेसिन है दोस्तों? तो ये है आपका गंगा का, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, किसे जुड़वा शहरों के रूप में जाना जाता है? किसे जुड़वा शहरों के रूप में जाना जाता है? तो गाइज यहाँ पे अगर मैं बात करूं आ, बिल्कुल सही है, हैदराबाद एंड सिकंदराबाद को जुड़वा शहरों के रूप में जाना जाता है। काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है ये, इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सी नदी मध्य भारत से बहती है और यमुना गंगा में मिल जाती है? फिर से पढ़िए क्वेश्चन को, इनमें से कौन सी नदी ऐसी है दोस्तों जो मध्य भारत से बहती है और यमुना गंगा में मिल जाती है? तो ये नदी है दोस्तों बेतवा नदी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी होने वाला है। अगला क्वेश्चन है, दुनिया के किन दो देशों के बीच सबसे लंबी भूमि सीमा है? तो सबसे लंबी भूमि सीमा दोस्तों किन दो देशों के बीच में है? तो ये है कनाडा और यूएसए के बीच में। कई बार आता है दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन कि किस देश की कोस्ट लाइन सबसे अधिक है, ठीक है, किस देश की जो बाउंड्री है वो आ, किसी सी को सबसे ज़्यादा टच करती है, तो वो कनाडा हो जाएगा। ये भी आप लोग याद रखिएगा। एक ही क्वेश्चन में दो क्वेश्चन मैंने करा दिया आपको। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भारत में खालिस्तान खनिजों का समृद्ध पठार है। तो भारत में दोस्तों खनिजों का एक समृद्ध पठार है छोटा नागपुर प्लेटू, ठीक है, यानी कि छोटा नागपुर पठार। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदियों में से किस नदी का उद्गम स्थल भारतीय क्षेत्र से नहीं है? निम्नलिखित नदियों में से किस नदी का उद्गम स्थल भारतीय क्षेत्र से नहीं है? तो जल्दी से आंसर बताइएगा, इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। Which from the following rivers does not originate in India territory. तो दोस्तों घाघरा जो है रिवर, ये आपकी इंडिया से ओरिजिनेट नहीं होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसके द्वारा सीमांकित की गई है? तो ये आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका, तो रेड क्लिफ लाइन है दोस्तों, इस क्वेश्चन का right answer is option C, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, भारत के सुदूर पर्वत में कौन सा देश भारत के साथ सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा, म्यांमार इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत एवं चीन के बीच सीमा निर्धारित करने की मैकमोहन रेखा निम्नलिखित में से किस प्रदेश की उत्तरी सीमा पर खींची गई है? तो जल्दी बताइए दोस्तों, भारत एवं चीन के बीच सीमा निर्धारित करने की मैकमोहन रेखा निम्नलिखित में से किस प्रदेश के उत्तरी सीमा पर खींची खींची गई है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, यानी कि D is the right answer, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है?
तो निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा श्रीलंका, यानी कि D is the right answer. ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा देश भारतीय उपमहाद्वीप के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा देश भारतीय उपमहाद्वीप के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा दोस्तों श्रीलंका, यानी कि C is the right answer. ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना है। निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो दोस्तों ये है आपका, देखिए गुजरात और राजस्थान वेस्ट बंगाल से गुजरती है, बट उड़ीसा से नहीं गुजरती, तो राइट आंसर इज उड़ीसा, तो ऑप्शन हो जाएगा आपका ए राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, भारत का वह राज्य जिसे, जिससे होकर कर्क रेखा गुजरती है। तो जिससे होकर गुजरती है दोस्तों, जम्मू कश्मीर से तो नहीं गुजरती, हिमाचल प्रदेश से भी नहीं, बिहार से भी नहीं, झारखंड से गुजरती है, तो right answer is option D, ये आप लोगों को याद रखना है। भारत का दक्षिणतम बिंदु है, भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो southern most point of India is, मेरे प्यारे दोस्तों इंदिरा पॉइंट इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है आपका, भारत के दक्षिण में सबसे सुदूर स्थल आ, कौन सा है? तो आप लोगों को बताना है the most remote place in the south of India, तो right answer is Indira point, तो ये भी आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। दोस्तों इंदिरा पॉइंट का अन्य नाम क्या है? तो देखिए इंदिरा पॉइंट का दोस्तों अन्य नाम है, बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ये सभी है दोस्तों। तो इंदिरा पॉइंट के ये सभी नाम हैं, ये आप लोग याद रख सकते हैं। तो दोस्तों देखिए इस क्लास को यहीं तक रखते हैं, और प्लीज़ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट फिर से करना चाहूँगा, अगर आपको मेरे 5000 क्वेश्चन आंसर की सीरीज को कंप्लीट कवर करना है तो अनअकैडमी पर दोस्तों फ्री स्पेशल क्लासेस आप अटेंड करिए। कुछ नहीं करना है, अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है, मेरी प्रोफाइल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस पर जाके Click करके फॉलो कर लेना है और आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएंगे दिन में 2:30 बजे है ना, और रात में 11 बजे, दोनों क्लास आप ज्वाइन कर लेना बस, और कुछ भी नहीं करना है। आपके 5000 GK gs के क्वेश्चन आंसर कवर हो जाएंगे। सुबह 6 बजे आप जो क्लास ये देख रहे हैं इसको भी देखते रहिए, क्योंकि ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। ठीक है गाइस, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।
और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहाँ पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो Special Classes हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर Click करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.